Hello friends, welcome back to my channel Job Hunt with Swati. आज मैं आप लोगों के लिए नई जॉब अपॉर्चुनिटी लेकर के आई हूँ। ये अपॉर्चुनिटी आई हुई है आईआईटी अकेडमी की तरफ से। आईआईटी अकेडमी हायरिंग कर रहा है Digitalmarketing Internship के लिए एज remote जॉब या remote internship all over India के लिए। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो, कहीं से भी अप्लाई कर सकते हो। सो चलिए इसमें चेकआउट कर लेते हैं कि अ, ये क्या आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहने वाली है, क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, बेनिफिट्स आपको क्या मिलने वाले हैं, ठीक है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको कंपनी के बारे में अगर बता देती हूँ शॉर्ट में। IIT Academy is an edtech company focused on inspiring and empowering young minds to take on challenges with confidence, ठीक है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं इसमें क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है। करेंटली एनरोल्ड इन बैचलर्स और masters degree program, strong passion for digitalmarketing and a desire to learn and grow the, in the field, uh, familiarity with social media platforms and uh, digital marketing tools, basic graphic design like uh, basic uh, graphic design skills like Adobe Creative Suite, Canva, etc. is a plus, ठीक है। So that is not mandatory, it will be a plus point, ठीक है। So, uh, self motivated, creative and a team player. तो देखिए आपको कम से कम ग्रेजुएशन या मास्टर्स में इनरोल्ड एटलीस्ट होना चाहिए। मतलब कि इंटर पास तो आप हो, लेकिन उसके साथ साथ अगर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं भी है बट आप कहीं ना कहीं से कर रहे हो, फिर आप चाहे प्राइवेट कर रहे हो, कैसे भी कर रहे हो, मतलब इंटर पास हो लेकिन आप ग्रेजुएशन ऐसा मैंडेटरी नहीं है, ठीक है। इंटर पास हो लेकिन ग्रेजुएशन मैंडेटरी नहीं है, आपको कम से कम इनरोल्ड होना चाहिए। जैसे कि आप फर्स्ट ईयर में हो, सेकेंड ईयर हो, थर्ड ईयर हो, चाहे वो आप ग्रेजुएशन में हो या पोस्ट ग्रेजुएशन में हो, किसी में भी हो, ठीक है, आपको इनरोल्ड होना चाहिए, ठीक है। अब जाते हैं strong passion for digitalmarketing and desire to learn and grow in the field. तो ऑब्वियस सी बात है, अगर आपको इसमें इंटरेस्ट होगा, आप इस फील्ड में आगे बढ़ना चाहते हो, तभी आप ये करना चाहोगे, राइट। और ये सब बहुत ज़्यादा डिमांड में है और आगे आने वाले दिनों में इन सब की डिमांड बढ़नी ही है। सो ये इंटर्नशिप वगैरह आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाली है, ठीक है, करियर पर्पज़ से। सो, अगर आप ये सोच रहे हो कि आगे आप क्या करियर ऑप्ट करो, तो ये सारी जो चीज़ें हैं, ये सारी जो इंटर्नशिप आजकल आ रही है Digitalmarketing वगैरह की, आप इसको आप चूज़ कर सकते हो एज करियर, ठीक है। सो चलिए इसमें आगे बढ़ते हैं। Familiarity with social media platforms and digital marketing tools. तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में आजकल सभी लोग एक्टिव रहते हैं, सभी को जानकारी रहती है, और digital media tools, digital marketing tools, ठीक है, तो Digitalmarketing टूल्स के बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। अगर नहीं है तो उसको थोड़ा सा आप चेकआउट कर सकते हो यूट्यूब वगैरह पे, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, कैसे मार्केटिंग करनी है, क्या क्या टूल्स यूज़ होते हैं, ठीक है। जनरली सिर्फ फैमिलियरिटी की बात की रहा, ये नहीं कि आपको उसमें आना ही चाहिए, right, because this is internship, आपको खुद बताया जाएगा। और जाते हैं basic graphic design skills like Adobe Creative Suite and Canva is a plus. तो ये प्लस पॉइंट होगा, लेकिन that is not mandatory. Canva क्या होता है, जिसमें हम लोग थंबनेल वगैरह बनाते हैं, ठीक है। एडोबी क्रिएटिव स्वीट में भी हम लोग वही काम करते हैं, ठीक है। सो मतलब जो डिज़ाइन वगैरह क्रिएट की जाती है, ठीक है, सो वही सारी चीज़ों के लिए आपकी स्किल होना चाहिए। फिर वो चाहे वो एडोबी क्रिएटिव स्वीट के ज़रिए आप करो या कैनवा के ज़रिए करो या बोथ, अगर आपको नॉलेज है तो that will be a plus point with you. नहीं है समझ में, अगर आप नहीं कभी किया है तो भी आप उसको यूट्यूब पे चे-, चेकआउट कर सकते हो, बहुत सिंपल सी चीज़ें हैं, ठीक है। Self motivated, creative and team player, तो क्रिएटिविटी आप में होनी चाहिए बिकॉज आपका work ऐसा रहने वाला है। तो मार्केटिंग का जो digitalmarketing में आपको, अ, डिज़ाइन वगैरह क्रिएट करके और बहुत ही अच्छा सा अट्रैक्टिव सी चीज़ें बनानी और लिखनी पड़ती है, ठीक है। तो आपके अंदर एक क्रिएटिविटी होनी चाहिए, राइट। अब आ जाते हैं <clears throat> आपका क्या work रहने वाला है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या रहने वाली है। Assist in developing engaging and creative content for various digital platforms including social media, email campaigns, etc. So बहुत इंटरेस्टिंग प्रोफाइल आपकी रहने वाली है, जैसे कि सोशल मीडिया पे और ईमेल के ज़रिए आपका, अ, मार्केटिंग का काम रहेगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको कंटेंट तैयार करने होंगे, ठीक है, जैसे कि मार्केटिंग के पर्पज़ से कंटेंट आपको तैयार करने होंगे, राइट। तो काफ़ी अच्छा रहेगा वो। Help manage and grow our social media presence by scheduling post, monitoring engagement and analysing performance metrics, ठीक है। सो वही आपका काम रहने वाला है, uh, <clears throat> क्या, मॉनिटरिंग एंगेजमेंट और, uh, scheduling post, uh, presence, uh, social media presence by scheduling post, तो पोस्ट वगैरह करते रहना है, ठीक है। और उसमें लोगों की कितने आपको मतलब कितना लोग अट्रैक्ट हो रहे हैं, ठीक है, वो सारी चीज़ें एनालाइज करनी, परफॉर्मेंस की, अ, जो भी आप कंटेंट तैयार कर रहे हो मार्केटिंग के पर्पज़ से उसकी क्या परफॉर्मेंस है, ठीक है, वो सारी चीज़ें आपको देखनी है और पोस्ट करना है, ठीक है। Help create, manage and optimize online advertising campaigns on platform like Google Ads and social media advertising, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको बताई जाएगी और आपका work ही सोशल मीडिया एडवर्टाइजिंग, मार्केटिंग, यही सारी रहने ही वाला है, ठीक है। अब जाते हैं basic graphic design skills and creative visually appealing content including social media graphics and email templates. As I told you कि अपीलिंग कंटेंट होना चाहिए, ठीक है, अट्रैक्टिव, मतलब जैसे कि लोग स्क्रॉल कर रहे हैं तो हम लोग ध्यान भी नहीं देते हैं कि तरह तरह के ऐड एक्चुअली, लेकिन कुछ कुछ ऐसे ऐड होते हैं ना, कुछ कुछ चीज़ें ऐसे लिख देते हैं कि वो आप उसमें देख लेते हो, ठीक है, फिर आप ओपन करते हो तो आपको फले फर्जी चीज़ें दिखे हैं, ठीक है, लेकिन कहते हैं ना पैकेजिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट है मार्केटिंग में, ठीक है। सो वही आपका काम रहता है कि कैसे आप कंटेंट तैयार करो कि लोग उसमें अट्रैक्ट हो और उसको ओपन करने के लिए, उसको जानने के लिए वो क्यूरियस हो जाए, ठीक है। तो वही मेन होता है आपका अपीलिंग कंटेंट, ठीक है, चाहे वो राइटिंग के जरिए, चाहे वो आपका डिज़ाइनिंग के ज़रिए या बोथ के ज़रिए, राइट। अब जाते हैं बेनिफिट्स, आपको क्या मिलेगा इससे। Opportunity to get exclusive franchisee goodies upon successful completion of internship.
ओके, अब जाते हैं receive an official certificate upon successful completion to boost your resume, potential for future full time employment based on your performance. तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहता है तो आपको यहाँ पर फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट भी मिल सकता है, ठीक है। तो अगर आप अच्छे से work करते हो, अच्छा बेहतरीन आप कंटेंट तैयार करते हो, तो आपको यहाँ पे फुल टाइम जॉब भी मिल सकती है। Hands on experience in a digitalmarketing, ठीक है। आ, तो मतलब आपको digitalmarketing में अच्छा खासा एक्सपीरियंस हो जाएगा, आप कहीं भी अप्लाई कर सकते हो। Opportunity to contribute creative ideas and make a real impact, networking opportunities within the industry, तो आपका नेटवर्क भी अच्छा खासा बन जाएगा, तो आपको काम भी मिलने लगेगा अगर आप अच्छा work करते हो तो, ठीक है। Minimum duration of internship will be three month and uh, this is a performance based internship. Stipend amount will be given depending upon your performance during the internship. तो आपको स्टाइपेंड मिलने वाला है, ठीक है। आप इतनी चीज़ें जो सीखोगे वो तो अलग है, आपको स्टाइपेंड भी मिलेगा, लेकिन कितना मिलेगा ये इन्होंने नहीं दे रखा है, ये आपके परफॉर्मेंस पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो जैसे भी आपकी परफॉर्मेंस रहेगी वैसे ही आपको स्टाइपेंड भी मिलेगा, ठीक है। सो अगर अच्छी परफॉर्मेंस मिल रहेगी तो आपको स्टाइपेंड भी मिलेगा, एक जॉब की अपॉर्चुनिटी भी मिलेगी, आपके नेटवर्क्स भी क्रिएट होंगे, आपको बहुत सी जगह से ऑफर्स मिल सकते हैं, ठीक है। Okay, so we are eagerly looking for you to have you as a part. Okay, ठीक है। सो मैंने आपको सारी चीज़ें अच्छे से बता दी है और इसका अप्लाई लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आए तो उसको आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching my channel. Bye bye.